तो दोस्तों, पाकिस्तान में एशिया कप के लिए शेड्यूल और तारीखों का ऐलान, पीसीबी के सामने हारी बीसीसीआई बोर्ड। तो क्या है पूरी खबर की जानकारी, बताएंगे सब कुछ इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप पाकिस्तान टीम के सच्चे वाले फैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, एशिया कप 2023 को लेकर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और बीसीसीआई के बीच गहमा गहमी का सिलसिला खत्म हो गया है। दोस्तों, बीसीसीआई भारतीय टीम को पाकिस्तान भेजने के लिए मान गई है। इसी बीच एशिया कप 2023 का शेड्यूल और तारीखों का ऐलान एसीसी द्वारा कर दिया गया है। आपको बता दें कि Pakistan cricket board Asia cup की मेजबानी को लेकर काफ़ी खुश है, जहां इस टूर्नामेंट का आगाज 5 सितंबर से होने जा रहा है। 5 सितंबर को पहला मैच पाकिस्तान और श्रीलंका टीम के बीच खेला जाएगा। वहीं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष najam Sethi ने एशिया कप टूर्नामेंट को लेकर सुरक्षा संबंधी बातों पर खास ध्यान दिया है। आपको बता दें कि पाकिस्तान की टीम को एशिया कप के बाद भारत में होने वाले वनडे वर्ल्ड कप में भी हिस्सा लेना है। वहीं पाकिस्तान टीम के कप्तान babar azam एशिया कप जीत के साथ आगे का मुकाबला में जाना चाहेगी। दोस्तों, आपकी क्या राय है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।